तो दोस्तों, अगर आपका बजट 5,000 के अंदर है और आप इस बजट में कोई बेस्ट 5G स्मार्टफोन ढूंड रहे हैं, तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है, क्योंकि इस वीडियो में हमने टॉप 5 बेस्ट 5G स्मार्टफोन की लिस्ट तयार की है, जो शानदार परफ है इसकी खासियत हैं, जो इस बजट में काफी मुश्किल से मिलती हैं, जैसे कि इसमें हमें 5G का ड्यूल सिम सपोर्ट देखने को मिलता है, 6.52 इंच की IPS LCD डिस्पले, वाउ, इतनी बढ़िया बात है ना, और मीडिया टेक TVO G36 प्रोसेसर के साथ, इसमें 4GB RAM और 66GB स्टोरे की बिक बैटरी भी मिलती है, पम और कीमत सिर्फ 5,499 के अंदर, नंबर दो पर है, इन्फिनिक स्मार्ट 7 5G, दोस्तों ये भी 5G SIM को सपोर्ट करता है, इसमें Unisoc SSC 9863A एक प्रोसेसर है, जो पढ़िया परफॉर्मेंस देता है, इसमें 2GB RAM और 64GB स्टोरेज मिलता है, कैम 5MP Dual Camera सेटप है और 5MP का Selfie Camera भी है, Selfie की बैटरी 5000 मिलियंप आवर्स, बजट सिर्फ 5,499 है ना कमाल, नंबर तीन पर है, शाओमी Redmi A2, इसमें 6.52 इंच की IPS LCD डिस्प्ले, मीडिया टेक हेलियो जी 33 प्रोसेसर, 8MP रियर कैमरा और 5MP Selfie Camera है और 5000 mAh बैटरी के साथ आता है, बम कीमत आपको पता ही है, 5.499 फैक्टोरियल नंबर चार पर है, मोटरोला मोटो E13, दोस्तों इसमें है 6.5 इंच की IPS LCD डिस्प्ले और Unisoc T606 प्रोसेसर, मोबाइल कैमरा, 13MP बैक कैमरा और 5MP का सेलफी कैमरा, पैटरी, 5000 mAh गंटा की बिक पैटरी, बम प्राइस सिर्फ 5, 499 और आखरी में नंबर पांच पर है, एर टेल 45 रुपे स्मार्टफोन, इसमें 6.6 इंच की IPS LCD डिस्प्ले, Unisoc SSE 988 प्रोसेसर और 13MP प्लस शून्य, 3MP का ड्यूल कैमरा सेटप है, सेलफी की बैटरी, 5000 mAh, 18 वाट फास्ट चारजिंग, बम प्राइस सिर्फ 5,499 तो दोस् कौन सा फोन आपको सबसे ज्यादा पसंदा है, हमें कमेंट करके बताना मत पूलना, हाँ हाँ मिलते हैं अगली वीडियो में